सो गाइस ये है Vivo Y17s smartphone और आज मैं आपको इसके ना top ten plus hidden features बताने वाली हूँ। जो मैंने आपको पहले फीचर्स बता दिए हैं वो नहीं बताऊंगी, आपको मैं हिडन फीचर्स बताने वाली हूँ। जैसे कि आप अपने फ़ोन को टैबलेट के जैसे कर सकते हैं। कुछ एप्लीकेशन होती हैं जो स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती हैं, बट आप यहाँ पर उन्हें सपोर्ट भी करा सकते हैं। ऐसे ही मैं आपको टॉप टेन यूनिक फीचर्स बताने वाली हूँ, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है रोशनी, आप सभी का Tech 4 Roshni में स्वागत है। तो चलिए फर्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। आप ये कोई भी एप्लीकेशन वगैरह ओपन करेंगे ना तो एप्लीकेशन ओपन और क्लोज होने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, बट हम इन्हें फास्ट भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है। देन यहाँ पर ना आपको सबसे पहले सर्च कर लेना है डेवलपर। अभी आप ये देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन हमें देखने के लिए मिल गया है, तो आपको क्लिक कर लेना है। बट यार अभी आप सर्च करेंगे ना तो आपके में नहीं आएगा, पहले आपको इसे इनेबल करना पड़ेगा, उसके बाद ही डेवलपर ऑप्शन आता है। अब वो आप कैसे इनेबल करेंगे मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। देन आपको यहाँ पर नीचे आना है, स्क्रॉल करके नीचे आते जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा विंडो एनिमेशन स्केल, तो क्लिक कर देना है। ये आपका पहले से वन एक्स पर रहेगा तो आपको पॉइंट फाइव एक्स पर कर लेना है इसे। देन आपको नीचे क्लिक करके इसे भी पॉइंट फाइव पर कर लेना है। देन इसे भी आपको पॉइंट फाइव पर कर देना है। अब आपको बैक आ जाना है अपनी होम स्क्रीन में। अब आप ना कोई भी एप्लीकेशन वगैरह ओपन करेंगे तो वो एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा फास्ट ओपन एंड क्लोज होगी। अभी आप ये देख सकते हैं open close open close open close. तो कुछ इस टाइप से आप एप्लीकेशन को फास्ट भी कर सकते हैं। आप देखो ना एकदम छूते ही एप्लीकेशन ओपन हो जाती है और ये क्लोज हो गई, open then close open close. चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आप इस फोन को लैपटॉप और टैबलेट जैसा बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है। देन डेवलपर सेटिंग पर ही आना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है स्मॉलेस्ट विड्थ। सिंपली आपको यहाँ क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसे पहले ना आपको याद कर लेना है कि ये थ्री एट फोर यहाँ पर टाइप है। अभी आपको इसे हटा देना, पर उससे पहले आपको इसे याद कर लेना है। देन आपको यहाँ पर टाइप कर देना है सिक्स ज़ीरो ज़ीरो। अब आपको सेव कर देना है। अब देखो एक मैजिक होने वाला और मैजिक हो चुका है। अभी आप ये देख सकते हैं जो फ़ॉन्ट के साइज़ वगैरह है ना वो एकदम छोटे छोटे हो गए हैं। आप यहाँ होम स्क्रीन पर आएंगे तो जैसे लैपटॉप और डेस्कटॉप में होम स्क्रीन दिखती है वैसे ही यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। और यहाँ मैं आपको कंट्रोल सेंटर निकाल के भी दिखाती हूँ। जैसे टैबलेट वगैरह में कंट्रोल सेंटर निकलता है ना वैसे ही आपको यहाँ पर भी मिल गया है। इसके अलावा आप इसमें मल्टीटास्किंग वगैरह भी कर सकते हैं, जैसे कि आप टैबलेट में करते हैं। मैंने क्रोम को ओपन कर लिया है। अब आप यहाँ पर मल्टीपल ऐप वगैरह ओपन कर सकते हैं। प्लस में क्लिक करेंगे तो आप बहुत सारे ऐप यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। मतलब कि आपने यहाँ पर मल्टीटास्किंग वगैरह कर सकते हैं, जैसे कि आप टैबलेट एंड लैपटॉप वगैरह में करते हैं। तो कुछ इस टाइप से आप अपने फ़ोन को टैबलेट जैसे बना सकते हैं। अब आपको अपना फ़ोन नॉर्मली करना है, जैसे आपका पहले फ़ोन था वैसे ही करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है। देन आपको सर्च कर लेना है डेवलपर और आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है स्मॉलेस्ट वाइट, जो हमने पहले सर्च करा था वही आपको यहाँ टाइप करके सर्च करना है। देन यहाँ पर क्लिक करके अब आपको इसे ना हटा देना है। देन अब आपको यहाँ पर 384 को टाइप कर देना है। अब आपका फ़ोन जैसे पहले था ना वैसे ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आप ना इस फ़ोन में दो एप्लीकेशन एक साथ चला सकते हैं, बट कुछ एप्लीकेशन ऐसी होती हैं जो कि स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती हैं। जैसे कि मैं आई मैनेजर को ओपन कर लेती हूँ, आप थ्री फिंगर से कुछ इस टाइप से करेंगे तो यहाँ पर आ गया है स्प्लिट स्क्रीन को ये आई मैनेजर सपोर्ट नहीं करता है, बट हम इसे सपोर्ट भी करा सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर आ जाना है सेटिंग पर, देन सर्च कर लेना है डेवलपर। अब आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन पर ही सर्च कर लेना है force activities to be resizable. यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गया है। देन आपको यहाँ क्लिक कर देना है। ये जो फीचर्स है ना ये पहले से ऑफ रहता है तो इसे ऑन कर लेना है। अब जो भी एप्लीकेशन स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती है ना तो वो भी सपोर्ट करने लगेंगी। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आप इंस्टाग्राम में वीडियो कॉलिंग वगैरह करते हैं ना तो आप वहाँ पर फिल्टर लगाकर अपने फेस की ब्यूटी को बढ़ा सकते हैं, बट आप यही काम फेसबुक या फिर व्हाट्सएप पे करेंगे ना तो यहाँ पर नहीं होता है। तो इसके लिए ना आपको मैं एक फीचर्स बताती हूँ। सेटिंग पर आ जाना है, देन आपको यहाँ पर शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर आना है। यहाँ नीचे आपको मिल जाएगा face beauty for video call, click कर देना है। ये आपका पहले से ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। अब आप जब भी फेसबुक या फिर व्हाट्सएप में वीडियो कॉल में बात करेंगे ना तो आपके फेस की ब्यूटी और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी, मतलब कि आपका फेस ना ब्यूटीफुल सा लगेगा। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहीं सेटिंग पर आ जाना है। देन आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी आपको सर्च कर लेना है ओवरराइट फोर्स डार्क, तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी ना ये पहले से आपका ऑफ रहेगा तो इसे ऑन कर लेना है। अब इसका क्या यूज़ रहेगा कि जो एप्लीकेशन डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करती है ना तो वो एप्लीकेशन भी डार्क मोड को सपोर्ट करने लगेंगी। जैसे कि माई जियो का जो एप्लीकेशन होता है वो डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करता है, बट आप यहाँ से इसे इनेबल कर देंगे तो वो भी डार्क मोड को सपोर्ट करने लगेगा। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, ये फीचर्स ना सभी के फ़ोन में होता है बट इसे यूज़ कोई भी नहीं करता है, बट आपको ना इस फीचर्स को यूज़ करना चाहिए। यहाँ आपको सेटिंग पर आ जाना है, देन आपको यहाँ पर सेफ्टी एंड इमरजेंसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर इमरजेंसी कॉन्टेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से कॉन्टैक्ट सेट कर देना है कि आप जब भी इमरजेंसी वगैरह रहेगी और आप पावर बटन को 3 बार प्रेस करेंगे ना तो ऑटोमेटिक ही उस पर्सन के पास कॉल लग जाएगी। आपके फैमिली मेम्बर या फिर फ्रेंड किसी का भी नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ इमरजेंसी के ऑप्शन पर क्लिक करके ये पहले से आपका ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। अब आप जैसे ही पावर बटन को 3 बार प्रेस करेंगे ना तो ऑटोमेटिक ही उस पर्सन के पास कॉल जाने वाली है और आपके फ़ोन में कितनी बैटरी है, आपकी क्या लोकेशन है, सारी चीज़ें यहाँ पर जाने वाली है। जैसे कि मैं आपको करके दिखाती हूँ, ये हमने वन टू थ्री। ये कुछ इस टाइप से ऑटोमेटिक ही आप पावर बटन को तीन बार प्रेस करेंगे ना तो उस पर्सन के पास कॉल लग जाएगी। तो आप कभी भी इमरजेंसी में फंसी जाते हैं तो आप इसे ज़रूर से इनेबल कर कर रखिएगा। चलिए नेक्स्ट फीचर्स ये ना बहुत ही फनी वे टाइप का है। आपको यहाँ पर आ जाना है सेटिंग पर, देन डेवलपर ऑप्शन को सर्च कर लेना है और यहाँ आपको ना डेवलपर पर एक फीचर सर्च करना है, शो सरफेस अपडेट, तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब ये फीचर्स ना आपका पहले से ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। अब आप ये जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे ना तो इस टाइप से आपके फ़ोन के कलर वगैरह हो जाएंगे, मतलब कि ऐसा लगेगा कि फ़ोन हमारा बिगड़ गया है। अगर आपको किसी से फ्रैंक वगैरह करना है ना तब आपके लिए फीचर्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। फिलहाल तो मैं इसे बंद कर देती हूँ। आप अपने फ्रेंड या फिर फैमिली मेम्बर से फ्रैंक करना चाहते हैं तो आप इसे यूज़ कर कर देखिएगा। देन आपको यहीं ऊपर मिल जाएगा शो टैब, तो आपको इसे भी ऑन कर लेना है। अब आप ऐसा कहीं भी टच करेंगे ना तो आपको एक छोटी सी बबल देखने के लिए मिलेगी। आप खुद करेंगे ना तब आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। इसके अलावा आपको यहीं पर पॉइंटर लोकेशन मिल जाती है, तो इसे भी आप ऑन कर सकते हैं। आप ऐसा कहीं भी टच करेंगे तो ये कुछ इस टाइप से पॉइंटर लोकेशन बनती है। ये फीचर्स ज़्यादा काम के तो नहीं है, बट आपको यूज़ करना है तो करिए, नहीं तो आप नहीं भी कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा, जैसे कि आप किसी से भी वाईफाई लेकर ना कोई भी पिक्चर या फिर एप्लीकेशन वगैरह डाउनलोड करते हैं, बट जैसे ही वाईफाई बंद हो जाती है ना तो फिर वो डाउनलोडिंग बंद हो जाती है और फिर आपको उसे ना शुरू से डाउनलोड करना पड़ता है। तो इसके लिए ना यहाँ पर आपको एक फीचर्स मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन में ही, मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव, तो इसे ऑन कर लेना है। अब आप किसी से भी वाईफाई लेकर कुछ भी चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं ना तो जैसे ही वाईफाई बंद होगी तो वो आपके मोबाइल में जो नेट है उसमें ट्रांसफ़र कर देता है ऑटोमेटिकली, तो बीच में ही डाउनलोडिंग बंद नहीं होगी। इससे वो ना बीच में ही नहीं कटने वाला है और आपको दोबारा मेहनत करके उसे डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप एनी टाइम इसे ज़रूर से ऑन कर कर रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। आप इस फ़ोन को वन हैंडेड भी कर सकते हैं, मतलब कि आप इस फ़ोन को छोटा फ़ोन करके भी चला सकते हैं। तो आपको यहाँ पर आ जाना है नोटिफिकेशन पैनल पर, देन आपको यहाँ पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको मिल जाएगी मिनी स्क्रीन, तो यहाँ पर आपको इसे ना ऐड कर लेना है इस फीचर्स को। अब आपको यहाँ मिनी स्क्रीन पर आ जाना है और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो ये देखो आपका फ़ोन वन हैंडेड हो जाएगा और एक और आप एक ही हाथ से यहाँ पर फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट फीचर्स, आपको इसमें फोर जी बी रैम और चौंसठ जी बी की स्टोरेज मिल जाती है। बस चौंसठ जी बी ना बहुत ही कम होता है, बहुत जल्दी भर जाता है फ़ोटो एंड वीडियो से। बट मैं आपको एक फीचर्स बताने वाली हूँ जिससे आप बहुत ज़्यादा फ़ोटो और वीडियो यहाँ पर कलेक्ट करके रख सकते हैं। आपको गूगल फ़ोटो पर आ जाना है, देन आप फर्स्ट बार आएंगे ना तो यहाँ पर आपको पहले अपनी जीमेल वगैरह टाइप कर देना है और उसके बाद जो बैकअप का ऑप्शन आएगा उसे आपको यहाँ पर ऑन कर लेना है।
अब जो भी आपकी गैलरी में फ़ोटो रहेंगी ना, वो सारी यहाँ गूगल फ़ोटो में आ जाएंगी और जब भी आप फ़ोटो निकालेंगे तो गूगल फ़ोटो में आ जाती हैं, आप वहाँ गैलरी से डिलीट कर देंगे बट वो गूगल फ़ोटो में रहेंगे। तो कुछ इस तरह से आप बहुत सारी फ़ोटो और वीडियोस वगैरह कलेक्ट करके रख सकते, तीन चार साल की फ़ोटो भी ना यहाँ पर रख पाएंगे। नेक्स्ट फीचर्स, अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको डेवलपर ऑप्शन को कैसे इनेबल करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन आपको नीचे आना है, अबाउट फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर ना सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर आ जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा बिल्ड नंबर, तो आपको बिल्ड नंबर में चार बार टैप करना है, वन टू थ्री फोर। अब आप ये देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो गया है। तो अब आप डेवलपर ऑप्शन इनेबल करके जो मैंने सारे फीचर्स आपको बताए हैं वो सारे फीचर्स आप यहाँ से यूज़ कर पाएंगे। सो गाइस, ये रहे इस फ़ोन के top ten unique features. Video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर आपको वीडियो पसंद आई और आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.